Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeen Hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं Pregnancy के बारे में। बहुत सी लेडीज़ प्लान कर रही होती हैं कि Pregnancy हो जाए, बट समहाउ उनको Pregnancy नहीं हो रही होती, बहुत ट्राई करने के बाद भी Pregnancy नहीं हो पाती है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेग्नेंट होने के लिए आपको क्या करना चाहिए जिससे कि आप जल्दी प्रेग्नेंट हो जाएं। Pregnancy होने के लिए सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि आखिर Pregnancy होती कैसे है, क्या बेसिक मैकेनिज़्म है Pregnancy होने का, तो आप उसके लिए फिर एफर्ट्स कर सकते हैं और आपने क्या गलतियां की है जिसकी वजह से आपको Pregnancy नहीं हो पा रही है। तो जो बेसिक मैकेनिज़्म है Pregnancy का, उसमें जब हस्बैंड वाइफ या स्त्री और पुरुष जब एक दूसरे से अनप्रोटेक्टेड सेक्स करते हैं तो Pregnancy होती है। तो अगर आप, अ, सेक्स करने के दौरान अगर कोई प्रोटेक्शन यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको Pregnancy नहीं होगी। तो ये बहुत ही बेसिक स्टेप है कि अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स होना चाहिए। अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स होने का मीनिंग है कि आपने कोई साधन यूज़ नहीं किया हो, जिससे कि कॉन्डोम यूज़ नहीं किया हो, कोई गोलियां नहीं इस्तेमाल की हो, या, अ, वजाइना के अंदर डालने वाले कोई केमिकल या जेली आप लोगों ने कोई इस्तेमाल नहीं की हो। कई बार, अ, इंटरकोर्स के दौरान होने वाले दर्द के लिए हम लोग कोई जेली या कोई दवाई इस्तेमाल करते हैं जो हो सकता है कि स्पर्मिसाइडल हो, यानी कि जो शुक्राणुओं के लिए, अ, जहर का काम करती हो, तो वो डेड हो जाते हो, जिसकी वजह से आपको Pregnancy नहीं हो रही है। तो इसीलिए जब भी आपने Pregnancy प्लान करने का प्लान किया है, तब आप जब भी हस्बैंड वाइफ मिलते हैं तो आप कोई केमिकल, कोई जेली इस तरीके की ना इस्तेमाल करें जिससे कि शुक्राणुओं को किसी प्रकार का नुकसान होता हो। दूसरा, अ, जो कारण है Pregnancy नहीं होने का कि कई बार, अ, हस्बैंड वाइफ अलग-अलग रहते हैं, दूर-दूर रहते हैं, और जब वो कभी मिलते हैं तो शायद वो फर्टाइल विंडो में नहीं मिलते हैं। फर्टाइल विंडो का मतलब होता है कि Pregnancy होने के जो सबसे बेहतर दिन होते हैं, सबसे अच्छे दिन होते हैं, अगर आप उन दिनों में नहीं मिलते हैं और आप इधर या उधर यानी कि उन पीरियड के पहले या बाद में मिलते हैं तो भी Pregnancy होने की संभावनाएं काफ़ी कम हो जाती हैं। इसलिए जब अगर हस्बैंड वाइफ अलग-अलग रहते हैं और कभी-कभी मिलते हैं तो आप फर्टाइल डेज़ के बारे में पता करके रखें कि आपके फर्टाइल डेज़ कौन से हैं। फर्टाइल डेज़ के लिए हमने एक अलग वीडियो बना रखा है, तो उसका लिंक सब्सक्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप उस पर जाकर समझ सकते हैं कि आप अपने फर्टाइल डेज़ को कैसे पता करें। तो जब भी आप मिलने का प्लान करें तो अपने फर्टाइल डेज़ के अंदर ही प्लान करें ताकि Pregnancy होने का चांस ज़्यादा हो सके। Pregnancy नहीं होने का तीसरा कारण, कई बार हस्बैंड वाइफ या, अ, कपल आपस में कंफर्टेबल नहीं हो पाता, जिससे कि डीप पेनिट्रेशन नहीं हो पाता। जब तक पेनिट्रेशन प्रॉपर नहीं होगा, यानी कि इंटरकोर्स के टाइम पे पेनिस का वेजाइना में इंटरकोर्स प्रॉपर नहीं होगा, तब तक भी आ, कई बार प्रेगनेंसी होने में दिक्कत आती है। तो आपको एक प्रॉपर पोजीशन चूज़ करनी पड़ेगी कि जिसमें डीप पेनिट्रेशन हो सके और स्पर्म्स पोस्टीरियर फॉर्निक्स यानी वजाइना के पिछले हिस्से में यानी आखिरी हिस्से में जाके डिपॉजिट हो सके, क्योंकि अगर स्पर्म्स वहाँ डिपॉजिट होते हैं तो टाइमिंग ज़्यादा मिलता है स्पर्म्स को बच्चेदानी में यूट्रस के अंदर जाने के लिए। कई बार इम्प्रॉपर पेनिट्रेशन होने के कारण स्पर्म्स और जो सीमन है वो बाहर ही इजैकुलेट हो जाता है, यानी बाहर ही गिर जाता है सारा, अंदर नहीं पहुंच पाते, तो ये भी एक प्रेगनेंसी नहीं होने का कारण होता है। तो अगर ऐसी कोई आपको समस्या है तो आप अपने डॉक्टर से मिल सकते हैं और उसके लिए आप प्रॉपर ट्रीटमेंट ले सकते हैं। अगला कोई कारण हो सकता है कि आपके अंदरूनी कोई खराबी हो, यानी कि प्रेगनेंसी होने के लिए आपका महीना नॉर्मल आना चाहिए। महीना नॉर्मल आने के लिए आपके हार्मोन्स नॉर्मल होने चाहिए। इसके अलावा अंडेदानी में अंडा बनना चाहिए, ट्यूब्स आपकी खुली होनी चाहिए ताकि जो अंडा फूटता है वो ट्यूब्स के थ्रू होकर बच्चेदानी में पहुंच सके। और उसके बाद ट्यूब्स खुली होने के बाद आपके बच्चेदानी यूट्रस के अंदर किसी प्रकार की कोई तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए, यानी कि पर्दा नहीं होना चाहिए, कोई मांस बढ़ा हुआ नहीं होना चाहिए, बच्चेदानी में कोई गांठ नहीं होनी चाहिए। तो इस प्रकार कई तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती है जिससे बच्चा लगने में दिक्कत आ रही हो। इसके अलावा कई बार बच्चेदानी का मुंह जो इंटरनल ओस होता है वो भी कई बार बहुत ज़्यादा बंद होता है, फाइब्रोसिस के कारण सूख चुका होता है, तो उसके स्पर्म्स की एंट्री ही नहीं मिल पाती है, तो वो भी एक कारण हो सकता है जिसके कारण आपको बच्चा नहीं लग रहा हो। तो वो अगर आपको ऐसा कोई आपने टेस्ट नहीं कराया है, आपने डॉक्टर को इवेल्युएट नहीं करवाया हुआ है, तो वो आप ज़रूर करवा लें, क्योंकि जब आप डॉक्टर को दिखाएंगी तो डॉक्टर सोनोग्राफी करते हैं, कुछ हार्मोन टेस्ट करते हैं जिससे आपको ये पता चल पाता है कि बच्चेदानी में अंदरूनी कोई प्रॉब्लम तो है नहीं। एक ट्यूब टेस्ट होता है जिससे ये पता चल पाता है कि दोनों तरफ की ट्यूब्स खुली हैं या नहीं है और अंडा बन रहा है या नहीं बन रहा है। ये सारी चीज़ें सोनोग्राफी से एक दो एक्सरे और जांच से पता चल जाता है। तो ये आप अपना इवैल्यूएशन डॉक्टर से करवा सकती हैं ताकि आपको ये पता चले कि कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है अंदर। इसके अलावा आपके जो मेल पार्टनर हैं उनका भी सीमन एनालिसिस बहुत ज़रूरी होता है। कई बार सीमन में स्पर्म्स की संख्या बहुत कम होती है या स्पर्म्स मोटाइल नहीं यानी कि गतिमान नहीं होते, चलते नहीं है, या उनमें मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होता है यानी कि डिसमॉर्फिक स्पर्म्स होते हैं जिसकी वजह से आप कंसीव नहीं कर पा रही होती, प्रेगनेंसी नहीं हो पाती है। तो बेसिकली जब भी आप प्रेगनेंसी प्लान करते हैं और आपको चार छः महीने ट्राई करने के बाद भी अगर प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है तो बेसिक इवेल्युएशन होता है जिसमें सीमन एनालिसिस होता है हस्बैंड का, और बाद में आपका एक सोनोग्राफी होता है, एक एचएसजी ट्यूब टेस्ट होता है, बाकी कुछ हार्मोन टेस्ट होते हैं जो बेसिकली करवाए जाते हैं जिससे कि एक नॉर्मल इवेल्युएशन हो पाए कपल का कि बेसिकली बेसिक तौर पर कोई प्रॉब्लम नहीं हो।
और इसके अलावा वो हमने आपको वीडियो में बताया कि आपको फर्टाइल विंडो के अंदर इंटरकोर्स करना होता है। इंटरकोर्स आपको प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर डीप पेनिट्रेशन के साथ अगर आप कर पाते हैं तो उससे कि प्रॉपर डिपोजिशन होगा। और इसके अलावा आप किसी भी प्रकार का स्पर्मिसाइडल जेली या कोई ड्यूश या इस तरह के कोई केमिकल या इस्तेमाल ना करें इंटरकोर्स के दौरान, जो कि स्पर्मिसाइडल यानी कि स्पर्म्स के लिए घातक सिद्ध हो। तो मैं समझती हूँ कि इस वीडियो में आपको ये समझ में आ गया होगा कि प्रेगनेंसी नहीं होने के क्या कारण हो सकते हैं और आपको प्रेग्नेंट होने के लिए क्या करना चाहिए। इसके बाद भी अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, कोई और क्वेरीज आपके दिमाग में हैं तो आप हमें चैट बॉक्स पर डाल सकती हैं, जिसमें कि हम आपके सारे क्वेश्चंस का जवाब दे सकते हैं। Thank you so much for listening. अभी तक अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिए ताकि आगे की वीडियोस को आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।